Welcome students, class 12th के Test Series-2 में आपका स्वागत है। जैसा हमने आपके Test Series-1 में लिए थे questions और उनके आंसर्स आपको बताए थे, उसी तरीके से आज भी हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे। आपका टेस्ट भी होगा, साथ ही आपको इनके आंसर्स भी समझाएंगे कि कैसे ये आंसर्स आए। आइए स्टार्ट करते हैं। आप अपना स्कोर जरूर चेक करें। पहला सेंटेंस आपको क्लोजेज के लिए हमने 5 सेंटेंस यहाँ पर, He won a prize in the lottery, the news is correct. ये आपको डेट से कनेक्ट करना है। सेंटेंस समझ लीजिए और तुरंत आंसर बना दीजिए, क्योंकि कुछ ही सेकंड्स में इसका आंसर आ रहा है। आप अपना स्कोर जरूर चेक कीजिए, उस फील्ड में मेहनत कीजिए जहां पर कि आपको और मेहनत की जरूरत है। जरूर आपने आंसर बना लिया होगा। He won a prize in the lottery, the news is correct. अगर बना लिया हो तो मैं अब आपको आंसर बताने जा रहा हूं, और ये आंसर कैसे बनेगा ध्यान से देखना। ये आंसर बनेगा द न्यूज, ये वाला द न्यूज, ये पहले लिखेंगे द न्यूज एक नंबर पर, द न्यूज नंबर 2 पर। फिर आपको क्या करना है, ये डेट कनेक्ट करना पड़ेगा, द न्यूज के साथ में डेट कनेक्ट करना पड़ेगा। द न्यूज डेट, ध्यान से देखना, द न्यूज डेट। फिर ये आपको पूरा लिखना पड़ेगा ही ऑन, यहां तक पूरा, ये नंबर 2 पे the news date he won a prize in the lottery, और फिर लिखना है लास्ट ही लास्ट में ये वाला इज करेक्ट 3 नंबर पर। फिर समझा देता हूं, the news date he won a prize in the lottery is correct. आगे बढ़ते हैं question number 2, it is raining stay here during that time. ये आपको एज लॉन्ग एज एज से कनेक्ट करना है। It is raining stay here during that time, तुरंत बना दीजिए, एज लॉन्ग एज से आपको कनेक्ट करना है। It is raining stay here during that time, तुरंत आंसर बना दीजिए। मैं आपका वेट कर रहा हूं, इंतजार कर रहा हूं। तुरंत आप कॉपी पेन अपने साथ रखिए, क्योंकि आपको प्रैक्टिस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सीधे एग्जाम में हम नहीं जा सकते हैं। अब आंसर आ रहा है आपका, ये ड्यूरिंग डे टाइम आपको हटाना पड़ेगा, ध्यान से समझ लेना, क्योंकि ये ड्यूरिंग डे टाइम उस समय के दौरान, ड्यूरिंग का मतलब होता है दौरान, डे टाइम यानी उस समय के दौरान, ये हटाना पड़ेगा। और एज लॉन्ग एज, जब तक, जहां तक कि, जब तक, एज लॉन्ग एज का मतलब क्या होता है, जब तक, here as long as it is raining, और ये उड़ा देगा, यहाँ फुल स्टॉप लगा देना। Number 3, you can not go home, you must finish the work. Unless से कनेक्ट करना है, कंडीशनल है ये। You can not go home, you must finish the work, unless से कनेक्ट करना है। तुरंत आंसर बनाइए।
You can not go home, you must finish the work. आप घर नहीं जा सकते, आपको कार्य पहले कंप्लीट करना होगा, मस्ट लगा रखा है। और इसका जो आंसर आएगा मैं आपको बता देता हूँ, मस्ट हटेगा इसमें और यहाँ पर अनलेस इस जगह आएगा। You can not go home unless, unless का मतलब यदि ऐसा नहीं करते हो तो, you can not go home unless you finish the work, ये मस्ट हम हटा देंगे। Number 4, the bell rang, the boys left the class. Number 4, as soon as से कनेक्ट करना है, the bell rang, the boys left the class, as soon as से कनेक्ट करना है। एज सून एज से कनेक्ट कीजिए तुरंत। द बेल रैंग, घंटी बजी और लड़कों ने क्लास को छोड़ दिया। एज सून एज का मतलब क्या होता है, जैसे ही, और जैसे ही एक कार्य हुआ और फिर उसके बाद दूसरा कार्य हुआ, तो यहाँ पर आएगा as soon as the bell rang, जैसे ही घंटी बजी इसको हटा देना, और the boys left the class, जैसे ही घंटी बजी बच्चों ने क्लास को छोड़ दिया। Number 5, she went to bed, she took food, after से कनेक्ट करना है। शी वेंट टू बेड, वो सोने के लिए चली गई, शी टुक फूड, उसने भोजन किया। आंसर बना दीजिए, इसका सही आंसर है मैं आपको बता देता हूँ, जरूर आपने बना लिया होगा, अगर नहीं बनाया होगा तो ये आफ्टर से कनेक्ट कैसे होगा। शी वेंट टू बेड, जिसका आंसर यहाँ लिख देते हैं, she went to bed, after had वाला प्रयोग आएगा, after she had taken food, यानी कि हमने जो टेंस पढ़े थे बिफोर आफ्टर वाले, उसमें भी आपको पता होगा कि बिफोर आफ्टर वाले में एक तरफ तो पास्ट सिंपल आता है और एक तरफ क्या आता है हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसलिए ये आफ्टर आ गया, इधर पास्ट सिंपल आ गया, उधर हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई। अब हम आगे Simple sentence में, the mother saw the child, she was very happy, इसको Simple sentence में चेंज करना है आपको। The mother saw the child, माँ ने बच्चे को देखा, she was very happy, simple sentence में चेंज करना है। Simple sentence में तुरंत चेंज कीजिए, the mother saw the child, she was very happy, simple sentence में चेंज करना है। और ये जो हम चेंज करेंगे कैसे करेंगे, जरूर आपने चेंज कर लिया होगा, मैं आपका वेट कर रहा हूँ। The mother saw the child, she was very happy.
अब इसका आंसर आप बनाएंगे तो देखिए कैसे बनेगा। सिंपल सेंटेंस है तो द मदर ऐसे बनाएंगे इसको, द मदर वॉज ऐसे बनेगा, इधर आएगा सी की जगह क्योंकि पहले संज्ञा लिखेंगे। The mother was very happy, माँ बहुत खुश हो गई। फिर इसको कनेक्ट करेंगे अपन पार्टिसिपल I N G से, ऑन और ये सी सा को सीइंग में बदल देंगे, ऑन सीइंग हर चाइल्ड, ये बनेगा। The mother was very happy, ये जो सा है इसको हमने क्या किया, सी में चेंज करके I N G लगा दिया, ऑन सीइंग हर चाइल्ड या ऑन सीइंग द चाइल्ड, यहाँ द है तो द ही लिख देंगे अपन, ऑन सीइंग द चाइल्ड। आगे बढ़ते हैं number seven, I reach the station I bought tickets. Simple sentence में चेंज करना है, मैं स्टेशन पहुंचा और मैंने टिकट्स खरीदी। I reach the station I bought tickets, simple sentence. और इसका सही आंसर आएगा, जरूर से आ गया होगा आपको, जरूर से आ गया होगा, ये बनेगा after, after reaching the station, reaching the station, station पहुंचने के बाद, और फिर ये आई वाला कनेक्ट कर देंगे हम पूरा, I bought tickets. After reaching the station, after reaching the station, station पहुंचने के बाद मैंने टिकट्स खरीदे। Number eight, she saw snake she ran away with fear. Simple sentence में कनेक्ट करना है आठवां, she saw snake she ran away with fear. बहुत सिंपल है, हमने कई वाक्य सीखे हैं जब हमने इनको पढ़ा था, तो सिंपल सेंटेंस का है, तुरंत कार्य हो रहा है, एक कार्य के खत्म नहीं होते दूसरा कार्य हो रहा है, समझ गए होंगे आप। ऑन सीइंग से बनेगा ये, ऑन सीइंग लगा देंगे, इसको चेंज कर देंगे, on seeing a snake she ran away with fear, continue हो जाएगा। सांप को देखते ही वो डर से भाग गई, शीशा को ऑन सीइंग, क्योंकि तुरंत कार्य हुआ बिना गैप के, टाइम गैप के, तो ऑन सीइंग से। The sun rose the birds began to fly. Question number nine, सूर्योदय होने के बाद पक्षी उड़ने लगे, पक्षियों ने उड़ना शुरू कर दिया। क्वेश्चन नंबर नाइन बनाइए इसको, क्वेश्चन नंबर नाइन को, द सन रोज। अब इसमें आपको पता है टाइम गैप है, क्योंकि सूर्योदय धीरे धीरे होता है और पक्षी भी ऐसा नहीं है पूरे एक साथ उड़ गए हों, तो थोड़ा टाइम गैप है। टाइम गैप वाले में आपको पता है हैविंग से बनाते हैं, तो यहाँ पर क्या करेंगे, रोज को किस में बदल देंगे, हैविंग राइजन में। The sun having risen, the sun having risen the birds begin to fly, सीधा पूरा बना देंगे बस रोज को हैविंग राइजन में। यहाँ पर टाइम गैप नहीं था इसलिए I N G में। Ten, Sita went to Bikaner, she went there to see her sister. Simple sentence में, ये बहुत सिंपल है, इन्फिनिटिव वाला है।
Sita went to Bikaner, she went there to see her sister. Simple sentence है, जरूर आ गया होगा, बहुत ही सिंपल है। सीता वेंट टू बीकानेर, अब आपको पता है फालतू चीज Simple sentence में फालतू चीज जो एक्स्ट्रा होती है उसको हटाना रहता है। सीता वेंट टू बीकानेर, ये उड़ाएंगे, शी वेंट there, ये उड़ा देंगे, क्या बनेगा? Sita went to Bikaner to see her sister. Sita Bikaner उसकी बहन से मिलने गई। Number 11, preposition. Butter is made milk, of from by में से एक लगाना है। Butter is made milk, butter बना हुआ होता है दूध से। ओ फ्रॉम बाय में से एक लगाना है। इन तीन में से आपको सेलेक्ट करना है। बटर इज मेड मिल्क, जरूर से आपको आंसर आ गया होगा, जिसका सही आंसर है फ्रॉम, क्योंकि यहाँ पर आप समझिए, यहाँ पर मिल्क ने अपनी असली जो उसका रूप था उसे चेंज कर लिया, इसलिए बटर आया। अगर मिल्क साफ नजर आ रहा होता तो वहाँ पर फिर फ्रॉम नहीं आता। जिसमें वस्तु अपना रूप बदल लेती है वहाँ पर फ्रॉम आता है, यानी कई सारी चीज़ों में मिलकर वो अपना असली रूप है, भौतिक स्वरूप है, उसे बदल लेती है तो फ्रॉम आता है। Number 12, the chair is made wood, कुर्सी बनी होती है वुड लकड़ी, लकड़ी से। फ्रॉम इन ऑफ, लकड़ी में ऑफ, आपको जरूर आ गया होगा, बहुत ही सिंपल है। The chair is made wood, in from of में से क्या आएगा, और इसका सही आंसर आएगा ऑफ, क्योंकि यहाँ पर लकड़ी कुर्सी में नजर आ रही है, उसका भौतिक स्वरूप नहीं बदला, जबकि दूध बटर में चेंज हो गया, लेकिन वुड लकड़ी में, वुड लकड़ी कुर्सी में साफ नजर आ रही है, इसलिए ऑफ आएगा। आगे बढ़ते हैं। 13, I bought this pen 5 rupees, यहाँ पर कीमत आया है, मैंने ये पेन 5 रुपये में खरीदा। इन ओ फोर में से क्या आएगा, तीन ऑप्शन आपके सामने है। I bought this pen 5 rupees, in O four क्या आएगा, I bought this pen 5 rupees. कीमत बताने के लिए आप आंसर अपना सेलेक्ट कर लीजिए। कीमत बताने के लिए एक प्रीपोजिशन काम में आता है और वो है for. I bought this pen for 5 rupees. 14, he wrote a letter his pen, उसने एक पत्र लिखा उसके पेन से। विद बाय फ्रॉम में से एक लगाना है आपको। He wrote a letter blank space his pen, with by from में से एक काम में लेना है। उसने एक पत्र लिखा। और जब भी हम किसी को औजार के रूप में काम में ले, लिखने के रूप में काम में ले, तो वहाँ पर मैंने पहले बताया था विद काम में लिया जाता है, तो with his pen. Number 15, phrasal verb. You should in the function, turn up turn off. You should आपको आना चाहिए फंक्शन में, टर्न अप और टर्न ऑफ दो ऑप्शन दिए हुए हैं, जरूर से सेलेक्ट कीजिए। मैंने आपको ट्रिक भी बताई हुई है।
जरूर से आ गया होगा। और आपको पता है मैंने यूं ही बता रखा है, तुक्का भी लगाए तो आपको पता है ऑफ का मतलब क्या होता है, दूर हो जाना। ये तो पता है, यानी कि आपको फंक्शन में आना चाहिए कहेंगे, फंक्शन में टर्न अप आएगा। टर्न अप का मतलब होता है आना, उपस्थित होना, इसलिए ऑफ तो बिल्कुल नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा टर्न अप। आगे बढ़ते हैं 16, how is your brother with his studies nowadays. इन दिनों तुम्हारा भाई उसके अध्ययन में कैसा कर रहा है। प्रोग्रेस, प्रोग्रेस करना, उन्नति करना। दो ऑप्शन सामने है, गेटिंग ऑफ, गेटिंग ऑन। अब आपको वही बात है, ऑफ का मतलब होता है अलग होना और ऑन का मतलब कंटिन्यू रहना, तो यहाँ पर आएगा गेटिंग ऑन। आगे बढ़ते हैं 17, how did this incident come off come about. आपके सामने ऑप्शन है कम ऑफ, यह इंसिडेंट घटना कैसे घटित हुई, घटित होना, किसी भी चीज़ का घटित होना, इसके लिए कौन सा Preposition आता है। और आपको फिर वही पता है, ऑफ का मतलब फिर क्या होता है, अलग होना, टूट जाना, दूर हो जाना, बंद हो जाना। तो ये बिल्कुल तुक्का नहीं बैठ रहा, घटना कैसे बंद हुई, तो कुल मिलाकर यहाँ आएगा कम अबाउट। कम अबाउट का मतलब क्या होता है, घटित होना, किसी चीज का हैपन होना, happening. Number 18, my new book on English will soon, मेरी नई पुस्तक इंग्लिश के ऊपर जल्दी ही प्रकाशित होगी। कम इन और कम आउट में से क्या आएगा, कम इन और कम आउट में से क्या आएगा। मेरी नई पुस्तक, अब आपको पता है कोई भी चीज जरूर से आपको आ गया होगा, अब आंसर बता रहा हूं क्लू के साथ। कोई भी चीज जब नई आ रही है, देखिए आप नई आ रही है इंग्लिश के ऊपर, तो क्या होगी, बाहर आएगी, कम आउट, हो तुक्के में भी जा रहा है, वो ट्रिक मैंने बता रखी है, तो यहाँ पर आएगा कम आउट। आगे बढ़ते हैं, a soldier has to the orders of his officer, एक सैनिक को उसके अधिकारी के आदेशों को क्या करना पड़ता है, आदेशों की पालना करनी पड़ती है, आज्ञा पालन करना पड़ता है। आज्ञा पालन करने के लिए कैरी ऑन या कैरी आउट में से क्या आएगा, दो ऑप्शन आपके सामने, कैरी ऑन और कैरी आउट। मैंने आपको पिछले video में भी ये दिया था, तो बताया था कि कैरी ऑन का मतलब जरूर से आपने आंसर लिख लिया होगा। कैरी ऑन का मतलब होता है आप अपने कार्य को कंटिन्यू रखें, बिजनेस को कंटिन्यू रहें रखें, लेकिन ऑर्डर्स को क्या करना पड़ता है, ओबे करना पड़ता है, फॉलो करना पड़ता है, आज्ञा पालन करना पड़ता है, इसलिए वह आएगा कैरी आउट। इसका मतलब होता है आज्ञा पालन करना ऑर्डर्स का। नंबर 20, आज का last, she some money for hard times, puts by और पुट्स अप। आपके सामने दो ऑप्शन दिए हुए हैं, पुट्स बाय और पुट्स अप, आपके सामने दो ऑप्शन दिए हुए हैं, जरूर से आंसर आ गया होगा। वह कठिन समय के लिए कुछ धन बचाती है। और दो ऑप्शन है, मैंने पुट अप का बताया था, रुकना, ठहरना, कोई प्रश्न पूछना, किसी चीज़ का निर्माण करना। पुट्स बाय का मतलब होता है बचत करना, बचाना। She puts, puts by some money for hard times. 20 आज के क्वेश्चंस हमने कंप्लीट किए, आंसर्स भी आपको समझाए हैं। कोई बात नहीं है अगर पूरे सेंटेंस सही नहीं भी निकले हैं तब भी आप कम से कम इस तरीके के सेंटेंस सीखे तो सही, और अगर कंटिन्यू Test Series से आप जुड़े रहेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तो एक दिन ऐसा भी आएगा जब आपके पूरे के पूरे सेंटेंस सही निकलेंगे। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, और इस video को ज़रूर लाइक शेयर करना, और अपने चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। स्टूडेंट्स, थैंक यू।